वास्तव में फिल्म malizia सामान्य रूप से महिलाओं के प्रति इतालवी पुरुषों के रवैये के इर्द गिर्द घूमने वाली एक विस्तृत मजाकिया फिल्म है। अपनी पत्नी की मृत्यु के साथ एक व्यवसायी और उसके तीन बेटे एक सुंदर नई नौकरानी के आने से अपने जीवन को अस्त व्यस्त पाते हैं। साल्वातोरे संप्रे द्वारा निर्देशित फिल्म मलेशियस 1973 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म का आकर्षण आज भी बना हुआ है। मलेशियस एक इटालियन फिल्म है और मलेशियस का मतलब हिंदी में होता है दुर्भावनापूर्ण, और संपूर्ण इस फिल्म में ये विषय हावी रहता है, छाया रहता है। malizia न केवल अपने दौर पर, पर आज भी इस कहानी का किस्सा बड़ा ही आकर्षक और लुभावना है और आज भी दर्शकों को ये फिल्म अपनी कहानी की वजह से बहुत ही ज़्यादा रोमांचित करती है। 1973 में अप्रत्याशित कामयाबी ने इस फिल्म को एक नई शिखर और नई बुलंदी पर पहुंचा दिया था और इसका जुनून ऐसा छाया कि 1985 तक लगातार इसी तरह की फिल्में बनती रही, न केवल इटली में पर पूरे विश्व भर में। ऐसे ही एक बहुत ही कामयाब फिल्म है LaBonne, ये भी इसी डायरेक्टर द्वारा निर्देशित है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है और ऊपर I card में भी आप पा सकते हैं। एक और बेहद प्रसिद्ध इटालियन फिल्म मलेना है और वह भी बहुत ही खूबसूरत फिल्म है और एक बार तो जरूर देखने के लिए बनती है। इस फिल्म को काफ़ी सराहा गया और ट्वेंटी थर्ड बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में इस फिल्म को प्रवेश भी मिला। आइए और विलंब न करते हुए इस फिल्म का आनंद लेते हैं। तो फिल्म की शुरुआत एक फ्यूनरल से होती है। इगैजियो, जो कि इटली देश के सिसिली शहर का एक मशहूर व्यवसायी है, उसकी पत्नी का देहांत हो जाता है और आज उसका क्रियाक्रम होना है। इगैजियो के तीन पुत्र हैं। बड़े बेटे का नाम एंटोनियो है, जिसकी उम्र कुछ 18 साल के लगभग है। मझला बेटा नीनो है, जिसकी उम्र तकरीबन कोई 14 साल है, पर ये अपनी उम्र से पहले ही जवान हो चुका है। और छोटा बेटा एंजिनो है, जिसको उसका मझला भाई काफी परेशान किया करता है और इसकी उम्र भी तकरीबन कोई 9 साल की होगी। एंजिनो काफी छोटा और मासूम है। देहांत के कुछ दिन पहले मार्गरेटा एक नई नौकरानी को काम पर रखती है, जिसे आज के दिन ही अपने कार्यभार को, लेकिन अचानक ही उसकी मौत आज हो जाती है। और जब ये बाप बेटे मार्गरेटा का अंतिम संस्कार कर घर लौटते हैं तो उन्हें बेहद ही खूबसूरत एक लड़की दरवाजा खोलते मिलती है, जिसको देखकर ये सब हक्के बक्के हो जाते हैं और इन सब के मन में लड्डू फूटने लगते हैं। अब ये तीनों बाप बेटों की तो लॉटरी ही लग जाती है। खूबसूरती के साथ साथ इन्हें ढंग का खाना और इनकी देखभाल करने वाला कोई बेहद ही खूबसूरत साथी मिल जाता है। एंटोनियो और नीनो, जो कि कमसिन अवस्था में, किशोर अवस्था में प्रवेश कर चुके हैं, वे अपनी नौकरानी की तरफ आकर्षित होने लगते हैं और नीनो को तो मानो इश्क सा ही हो जाता है। भरपूर प्रयासों के बाद एंटोनियो किसी तरह एंजिला के करीब हो तो जाता है, पर नीनो कहाँ मानने वाला था। और ये दोनों के दोनों वासना की नजर से अपनी नौकरानी एंजिला को घूरते रहते हैं। एंजिला को पाने की प्यास नीनो के मन में तीव्रता से बढ़ जाती है और दूसरी तरफ उनका सठियाया बाप एंजिला को कहाँ छोड़ने वाला था। वह भी कोई मौका नहीं छोड़ता जहां वह एंजेला के करीब आ सके। भोग विलास और वासना से तृप्त ये तीनों बाप बेटे हल्के हल्के बड़ी तेजी से एंजेला के तरफ काफी आकर्षित हो जाते हैं। ये बुढ़ो अपने प्यार का इजहार अपनी मरी हुई पत्नी की तस्वीर के सामने करता है और बताता है कि उसे अब प्यार और मोहब्बत की बहुत जरूरत है। इस वजह से वह एंजेला को अपने दिल की रानी बनाना चाहता है। नीनो को तो इस बात की खबर लग जाती है कि उसका बूढ़ा बाप इस नौकरानी के चक्कर में पड़ चुका है, पर नीनो तो एंजेला को दिल दे चुके सनम हो चुका है, तो वह कहाँ उस बुढ़व एंजेलो को अपनी प्रियतमा के करीब आने देता। एक रात जब एंजेलो नौकरानी के कमरे में जाता है तो नीनो घर का अलार्म बजा देता है और इस बुढ़व की के एल पी डी हो जाती है। अगले दिन पुलिस का लफड़ा अलग से, क्यों वो कहते भैया तेरे घर में तो चोर आया था। नतीजन एंजेला का कमरा अब इस बुढ़ो के कमरे से काफी दूर हो जाता है। नीनो अपनी इस छोटी सी कामयाबी पर बेहद प्रसन्न रहता है, पर बकरे की अम्मा कब तक खैर बनाए। एंजिलो एंजेला को सबके सामने प्रपोज कर देता है। नीनो बड़ा ही दुखी होकर एक षड्यंत्र रचता है, अपने छोटे भाई को बहला फुसला देता है और कहता है कि मुझे तो अपनी असली माँ ही चाहिए और मुझे अपनी मरी हुई माँ का भूत दिखता है। इसके बाद शादी कुछ दिनों के लिए टल जाती है और इग्नाजियो अपने बच्चों को लेकर अपनी माँ के पास जाता है। जाहिर है इग्नाजियो की माँ इग्नाजियो से भी ज़्यादा बूढ़ी है और जब वह उसकी शादी की बात सुनती है तो गुस्से से झल्ला उठती है। इस बुढ़िया के तो समझ में ही नहीं आ रहा है कि ये बूढ़ा नौकरानी से ही आकर शादी क्यों करना चाहता है। पर इग्नाजियो अपनी माँ की एक नहीं सुनता और उल्टे उसी को ही समझा देता है कि वो अपने फैसले अब खुद ले सकता है। इंजिलो ये बात बहुत ही खूब जानता था कि नीनो एंजेला के पीछे पड़ा हुआ है, और उसको बहलाने के लिए वो उसको एक साइकिल गिफ्ट देता है। नीनो साइकिल पाना तो हमेशा से चाहता था, पर वो अपने पिता को कहता है कि एक साइकिल से वो उसको बेवकूफ़ नहीं बना सकते क्योंकि अब वो बच्चा नहीं रहा और वो हर संभव प्रयास करेगा एंजेलो और एंजेला की शादी रोकने की। यहाँ से चीज़ें बदलने लगती है और एंजेला के पास अब दो चुनाव होते हैं, या तो वह उस बूढ़े घुसट इंग्लो से शादी कर ले या फिर नीनो से। परंतु नीनो तो बहुत ही छोटा है अभी, और इसी वक्त नीनो के मन में एक खुराफाती आइडिया आता है। वह बताता है कि अक्सर वह अपनी माँ का भूत देखता है जो उसे कहता है कि इंग्लिशो एंजेला से शादी ना करे और अगर इग्नाजियो ने शादी की तो इग्नाजियो बर्बाद हो जाएगा। इस बात से इग्नाजियो के हौसले परस्त हो जाते हैं और फादरी भी उसे कहता है कि पहले मैग्राटा की आत्मा को शांत करना होगा और ये शादी फिर कुछ दिन के लिए टल जाती है। इतना ही नहीं, नीनो एंजेला पर हावी हो जाता है और अपनी शर्तें मनवाने लगता है और यदि एंजेला ने उसकी शर्तें ना मानी तो घर में सभी को वो एंजेला के खिलाफ कर देगा। एंजेला इस बात से भयभीत हो जाती है क्योंकि आखिर वो एक गरीब औरत ही तो होती है। अपने को फंसा हुआ देख एंजेला नीनो की हर शर्त को कबूल कर लेती है और फिर एक दिन इग्नासियो किसी व्यावसायिक काम से शहर के बाहर जाता है। नीनो एंजेला की ये कमजोरी बखूबी जानता था कि एंजेला को अंधेरे से डर लगता है और इसी का गलत लाभ नीनो उठाता है। ये मस्ती कुछ देर तक चलती है और अंत में एंजेला बेकाबू हो जाती है और नीनो के साथ संभोग क्रिया में लिप्त हो जाती है। आखिर नीनो की दिल की तमन्ना पूर्ण हो जाती है और कुछ दिन बाद एंजेला और इग्नासियो की शादी भी हो जाती है। शादी पूर्ण होने के बाद इग्नासियो एंजेला को कहता है कि अब वे इन सब बच्चों को अपना बच्चा माने और इन सब को आशीर्वाद दे। वो एंटोनियो और एंजिनो दोनों को तो ग्रीट कर लेती है, पर जब नीनो की बारी आती है और उसे बड़ा ही अजीब और ओपरा लगता है, ऑकवर्ड लगता है और इसी ऑकवर्डनेस पर इस फिल्म का अंत हो जाता है। ये फिल्म एक कॉमेडी है और, और इटालियन पुरुषों की हवस का एक मंजर है। यह फिल्म बखूबी दर्शाती है इटालियन पुरुषों की अवस्था को और ये फिल्म उन पर एक कटाक्ष है कि वो किस नज़र से एक सुंदर महिला को देखते हैं और उनमें एक लालसा और हवस किस कदर तक उनको पाने के लिए भरी हुई है। इटली में रहने वाले मध्यवर्गीय लोगों की क्या अवस्था है, इस फिल्म के माध्यम से हमें ये दिखाया गया है। इस फिल्म में ऐसी ऐसी सिचुएशंस बनती हैं कि जहां सारे मर्द उसको पाना तो चाहते हैं पर कोई भी पा नहीं सकता। इस फिल्म में मध्यवर्गीय लोग नीचे वर्गीय लोगों पर कैसे अत्याचार करते हैं, उनका बलात्कार करते हैं, उनका दुरुपयोग करते हैं, ये सारी बातें इस फिल्म में झलकती है। पर सबसे बड़ी बात नीनो की आती है। नीनो शुरुआत में तो एक मासूम कमसीन किशोर अवस्था का शिकार एक नौजवान, एक बालक लगता है, पर जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है ये साफ जाहिर हो जाता है कि वो एक हवस का पुजारी है। धन्यवाद देखने के लिए। कृपया कर सब्सक्राइब करें, लाइक करें। वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरह की और मज़ेदार वीडियो हम आपके समक्ष प्रस्तुत करते रहें। धन्यवाद।